हाय स्टूडेंट्स, आज आ, मैं आपको एक एक्सपेरिमेंट बताने जा रही हूँ, प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट आप कैसे करेंगे। आ, ये है Insects के अंदर blood cell types को आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, हम कैसे स्टडी करेंगे। तो let's move to the first slide. आपका ऑब्जेक्ट होगा कि blood cell types को हम कैसे पढ़ें Insects में। उसके लिए हमको जो रिक्वायरमेंट है मटेरियल की, उसमें आप कुछ लिविंग कॉकरोचेस पकड़ेंगे, लेकर आएँगे। रिंगर सोल्यूशन की ज़रूरत होगी हमको, एक माइक्रो सिरिंज चाहिए होगा, मिथाइलिन ब्लू स्टेन चाहिए होगा और इओसिन स्टेन चाहिए। आ, इस एक्सपेरिमेंट का प्रिंसिपल क्या होगा कि हम इसमें एक वाइटल स्टेनिंग टेक्निक यूज़ करेंगे। और वाइटल स्टेनिंग टेक्निक क्या होती है कि जो लाइव टिश्यूज़ होते हैं उनमें हम उनको हम स्टेन करते हैं पर्टिकुलर स्टेन से, जो कि लिविंग टिश्यू को ही स्टेन करते हैं। तो हम ऐसा ही एक वाइटल स्टेन जिसे मिथाइलिन ब्लू कहते हैं वो यूज़ करेंगे, जिससे कि एनिमल जिसकी भी हम जिस इंसेक्ट के भी हम स्टडी करना चाहते हैं, जिसकी सेल्स की, ब्लड सेल्स की हम स्टडी करना चाहते हैं, वो स्टेन हो जाए। इसके अलावा एक इओसिन स्टेन यूज़ करेंगे करेंगे हम लोग, जो कि साइटोप्लाज्मिक स्टेन होता है। किसी भी सेल के साइटोप्लाज्मिक पार्ट को स्टेन कर देता है इओसिन। तो हम लोग यहाँ पर एक कॉम्बिनेशन ऑफ स्टेन्स यूज़ कर रहे हैं। एक तो वाइटल स्टेन मिथाइलिन ब्लू और सेकंड है साइटोप्लाज्मिक स्टेन इओसिन। ओके, आपको ये पता होना चाहिए what is a vital stain. Vital stain या वाइटल डाई जो होता है वो आ, किसी भी लाइव टिश्यू को, जिंदा टिश्यू को जो होता है, जीवित टिश्यू जो है उसको स्टेन करने के काम आता है। जबकि इओसिन है वो एक प्रकार का साइटोप्लाज्मिक स्टेन है, किसी भी कोशिका के साइटोप्लाज्म को रंजित करने के, स्टेन करने के काम में आता है। ऐसे ही एक और स्टेन होता है, आपको जानकारी होनी चाहिए, जब वाइवा होता है तो आपसे पूछते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि न्यूक्लियर स्टेन कौन सा है। जैसे इओसिन एक साइटोप्लाज्मिक स्टेन है, ऐसे ही कोशिका का जो न्यूक्लियस है उसको स्टेन करने के लिए एक पर्टिकुलर स्टेन यूज़ किया जाता है जिसे हम हिमेटॉक्सिलिन कहते हैं। तो न्यूक्लियर स्टेन और साइटोप्लाज्मिक स्टेन दोनों का कॉम्बिनेशन यूज़ किया जाता है। जनरली हम डबल स्टेनिंग टेक्निक में यूज़ करते हैं। यहाँ पर आप दो ही स्टेन यूज़ कर रहे हैं, एक तो वाइटल स्टेन यूज़ कर रहे हैं मिथाइलिन ब्लू और दूसरा इओसिन। तो प्रोसीजर क्या है उस पर आते हैं। तो हम क्या करेंगे, एक क्लीन स्लाइड लेंगे, उस पर एक ड्रॉप इंसेक्ट रिंगर सोल्यूशन की डाल देंगे। रिंगर सोल्यूशन आपको प्रिपेयर्ड मिलेगा लैब में।
अब आप क्या करेंगे, जो लाइव कॉकरोच है उसको फॉरसेप से उसका एंटीना पकड़ेंगे और उसको बेस से काट देंगे एंटीना को, ठीक है। अब जैसे ही बेस से हम काटेंगे एंटीना को कॉकरोच के, तो उसके जो बेस है वहाँ से ब्लीडिंग, ब्लीड होना शुरू हो जाएगा वो, और उसको हम इमीडिएटली उसको हम रिंगर सोल्यूशन में एंटीना को डिप कर देंगे जहाँ से काटा है उसको। उसके बाद हम क्या करेंगे कि जो स्लाइड है जिस पर रिंगर सोल्यूशन लिया था उसको हम थोड़ा सा शेक करते हैं, हिलाते हैं, जिससे कि रिंगर सोल्यूशन में कॉकरोच का एंटीना से निकला हुआ जो ब्लड है वो मिक्स हो जाए। अब क्या करेंगे कि जो रिंगर सोल्यूशन और एंटी कट एंटीना से जो ब्लड बाहर निकला था उसको हम स्प्रेड कर देंगे। स्प्रेड करने के लिए आप एक स्लाइड ले सकते हैं, उसको 45 डिग्रीज, क्योंकि एक स्लाइड में तो आपने रिंगर सोल्यूशन ले ही रखा है एक ड्रॉप जिसमें आपने कॉकरोच के एंटीना को डिप किया हुआ है जिससे ब्लड निकला है, और तो उसको हम एक दूसरी स्लाइड उस पर रखेंगे और 45 डिग्रीज के एंगल पर, और उसको स्प्रेड कर देंगे उस पर्टिकुलर ड्रॉप को रिंगर सोल्यूशन की। उसको कुछ देर तक अब क्या करेंगे, सेटल होने देंगे। उसके बाद हम उसको सेल्स को सेटल होने देंगे उस स्लाइड पर थोड़ी देर के लिए। जब सेल्स मूव करना बंद हो जाती हैं, इधर उधर हिले नहीं बहुत ज़्यादा, सेटल हो जाए वो, तो उसके बाद हम उस पर एक ड्रॉप मिथाइलिन ब्लू स्टेन की डालेंगे जो कि वाइटल स्टेन है, और उसके बाद उस पर इओसिन स्टेन हम ऐड कर देंगे। जब ये दोनों स्टेन डाले हुए कुछ मिनट्स हो जाएंगे, दो से तीन मिनट का टाइम है जब आप इसमें ये स्टेन में डाल के रखें, स्टेन डाल के रखेंगे स्लाइड पर, तो उसके बाद हम क्या करेंगे कि स्लाइड को थोड़ा ड्राई कर लेंगे और उसके बाद इस ड्राइड स्लाइड को हम अल्कोहल सीरीज़ में पास करेंगे। अल्कोहल सीरीज़ आपको पता है, आपको अभी तक आप फर्स्ट ईयर से लेके अभी तक आप वो जो डिहाइड्रेशन प्रोसेस यूज़ करते हैं टिश्यूज़ का, वो उसी तरीके से यहाँ पर अल्कोहल सीरीज़ से डिहाइड्रेशन करना है, जिसमें थर्टी से लेके एब्सोल्यूट अल्कोहल तक की सीरीज़ जो है वो प्रिपेयर्ड सीरीज़ आपको मिल जाती है। अदरवाइज़ आप you also know the procedure कि डिफरेंट सीरीज़ ऑफ अल्कोहल्स कैसे बनाए जाते हैं। तो हम अल्कोहल सीरीज़ में पास करेंगे टिश्यू को और उसके बाद उस पर जब जब टिश्यू डिहाइड्रेट हो जाएगा और अल्कोहल से रिप्लेस हो जाएगा उसका जितना भी वाटर है, उसके बाद हम उस पर एक ड्रॉप डीपीएक्स की या कैनेडा बाल्सम की डाल देंगे। उसके बाद हम उस स्लाइड पर एक कवर स्लिप रख देंगे और फिर हम माइक्रोस्कोप के अंदर ऑब्जर्व करेंगे।
अब ऑब्जर्वेशन जब हम करते हैं तो देखते हैं कि कौन कौन सी सेल्स हमको उसमें दिखाई देती है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे देखते हैं कि कौन कौन सी सेल्स हैं। तो क्योंकि कॉकरोच के स्टंप, जो एंटीना का जो स्टंप है या कट एंड है, वहाँ से जो भी ब्लीड हुआ, वो ब्लड निकला उसमें से, वो रिंगर सोल्यूशन में आ गया। उसमें अब ब्लड की ये कुछ कोशिकाएँ जो आप देख सकते हैं, ये ये स्लाइड्स डिफरेंट टाइप्स की स्लाइड्स हैं, जिनमें से आप ये देखिए, ये वाली है प्रो हीमोसाइट, फिर प्लाज्मोसाइट, ग्रैन्युलर हीमोसाइट, ओइनोसाइटॉइड, सिस्टोसाइट, स्फेर्यूल सेल और एडिपोहीमोसाइट। ये सेवन टाइप्स की सेल्स जनरली Insects में, इंसेक्ट के ब्लड में देखी गई हैं। वैसे हीमोलिम्फ जो होता है कॉकरोच का, उसमें दो प्रकार की कैटेगरीज हैं सेल्स की, जिनमें से एक को तो बोलते हैं अमीबोसाइट्स और दूसरे को बोलते हैं, इधर आ जाइए, इसमें बोलते हैं, एक को तो बोलते हैं हम अमीबोसाइट्स और दूसरे को बोलते हैं क्रोमोफिल्स। दो प्रकार की कोशिकाएँ होती हैं ब्लड में कॉकरोच के। अब यहाँ पर आपको क्लियर है कि ब्लड जो है कॉकरोच का that is colourless, उसमें पिगमेंट, ब्लड पिगमेंट नहीं पाया जाता, रेड कलर का, ब्लू कलर का, कोई कलर का ब्लड नहीं होता, it is colourless, तो ब्लड पिगमेंट नहीं होता। अब दो प्रकार की कोशिकाएँ अमीबोसाइट्स और क्रोमोफिल्स पाई जाती हैं कॉकरोच के ब्लड में। तो अमीबोसाइट्स कैसी होती हैं? ये बड़े साइज़ की कोशिकाएँ, लार्ज सेल्स होती हैं, जिनके न्यूक्लियाई भी काफ़ी बड़े होते हैं और बहुत हल्का स्टेन लेते हैं, क्योंकि हम यहाँ स्पेसिफिकली न्यूक्लियर स्टेन यूज़ नहीं कर रहे, हम यहाँ पे साइटोप्लाज्मिक स्टेन यूज़ कर रहे हैं और एक वाइटल स्टेन यूज़ कर रहे हैं। तो न्यूक्लियाई तो बहुत फेंटली स्टेन दिखाई देगा हमको इन कोशिकाओं में, जबकि जो क्रोमोफिल्स जो होती हैं, जो कि साइज़ में छोटी कोशिकाएँ होती हैं, उनके न्यूक्लियस भी या न्यूक्लियाई मल्टीपल होते हैं, तो जो उनके छोटे-छोटे न्यूक्लियाई होते हैं वो बहुत गहरा स्टेन ले लेते हैं। यानी अमीबोसाइट लार्ज कोशिकाएं हैं लेकिन उनका न्यूक्लियस कम स्टेन लेता है, जबकि क्रोमोफिल्स स्मॉलर कोशिकाएं हैं, छोटी कोशिकाएं हैं, जिनके छोटे-छोटे न्यूक्लियाई डार्क स्टेन ले लेते हैं, काफ़ी गहरे रंग जाते हैं। हीमोसाइट का नंबर इंसेक्ट में वेरी करता है, अलग-अलग हो सकता है। अब कॉकरोच के अंदर जो फ्री सेल्स होती हैं वो मिलियंस के नंबर में सर्कुलेट करती हैं, बहुत सारी होती हैं, मिलियंस में, लाखों में कोशिकाएँ होती हैं उसमें कॉकरोच के ब्लड में, जिनमें से प्रोहीमोसाइट्स कोशिकाएँ जो हैं वो टोटल हीमोसाइट्स की पाँच परसेंट होती हैं। प्लाज्मोसाइट्स और ग्रैन्युलोसाइट्स अप्रॉक्सीमेटली थर्टी परसेंट होती हैं टोटल हीमोसाइट्स की।
अब नंबर ऑफ हीमोसाइट जो होता है वो इंसेक्ट की कौन सी अवस्था से हमने ब्लड लिया है उस पर भी हम आ, उसका भी डिफरेंस आता है कि नंबर कितना है हीमोसाइट का। जनरली अगर आ, कोई एक एडल्ट इंसेक्ट का आ, हमने अगर ब्लड स्टडी किया है तो उसमें कोशिकाओं की संख्या approximately forty thousand per millimetre cube of blood इतनी मिलेगी, ठीक है। सिस्टोसाइट्स जो होती हैं उनको डिप्टेरा, हाइमेनोप्टेरा और लेपिडोप्टेरा में नहीं देखा गया है। वो आ, कुछ Insects में पाई जाती हैं, जैसे कॉकरोच में मिल जाती है, लेकिन और इन तीन पर्टिकुलर इंसेक्ट की जो ऑर्डर्स हैं इनमें ये दिखाई नहीं देती हैं सिस्टोसाइट्स। हिमेटोसाइट जो होती है वो आ, अगर इंसेक्ट के आप लार्वल स्टेज में देखें तो ये 8000 पर मिलीमीटर क्यूब इनका नंबर मिल जाएगा आपको लार्वे में। फ्लैश फ्लाई के लार्वा से सपोज अगर हम निकालते हैं ब्लड तो उसमें 8000 पर मिलीमीटर क्यूब आपको दिखाई देंगी कोशिकाएँ, हिम जो हीमोसाइट्स है या हिमेटोसाइट्स हैं। अब अगर आपने कोई प्यूपा लिया है, प्यूपल स्टेज से आपने ब्लड एक्सट्रैक्ट करके और फिर रिंगर सोल्यूशन डाला है, तो आपके रिजल्ट में आपको approximately 12,000 per millimetre cube of haemocytes मिलेंगी आपको। जनरली एडल्ट्स में मैंने आपको बता ही दिया कि नंबर 40,000 होता है, प्यूपा में थोड़ा कम और लार्वा में काफ़ी कम होता है। तो this is all about how you do the experiment on the determination of blood cell types in insects. Thank you so much for listening girls. इस पर्टिकुलर पीरियड में हम आपको प्रैक्टिकल नहीं करवा पाएँ, इसीलिए आप uh, इस uh, मैं आपको इसीलिए इसका पावर पॉइंट पे डिमॉन्स्ट्रेशन दे रही हूँ, आपको बता रही हूँ कि किस तरीके से हम इस एक्सपेरिमेंट को करेंगे। तो uh, आपको प्रोसीजर और प्रिंसिपल इस पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट का पता होना चाहिए, सेल्स के बारे में आपको इसकी नॉलेज होनी चाहिए। तो आप इसको पढ़िए अच्छे से, याद करिए and do prepare for your exams. Thank you girls, thanks for listening to me.